Hello Friends, Welcome to my YouTube channel Friends आज मैं आप लोगों को बताने ज़ा रही हूँ अगर आप लोगों के मांस पेशों में भी लगातार दर्द रहता है अगर आपके भी पीट में दर्द रहता है, बदन में दर्द रहता है, एठन रहती है, हाथ पेरों में दर्द रहता है तो आप लोग कैसे इसे ठीक कर सकते हैं हाज जी आज मैं आप लोगों को एक ऐसा बहुती आसान सा तरीका बताऊंगे जिसकी मदब से अगर आप लोगों के मांस पेशों में लगातार दर्द रहता है, तो वो खतम हो सकता है तो फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों को उपाई बताने वाली हूँ, उस उपाई को आप लोगों ने दिन में एक ही बार करना है आप लोगों ने एक गिलास दूद लेना है और उसके अंदर आप लोगों ने आधा चमच मुलेठी मिक्स कर लेना है मुलेटी का पाउडर भी आप लोगों को मार्केट में मिल जाएगा वो से आप लोग ले सकते हैं अगर आप लोगों को इसका पाउडर नहीं मिलता है तो आप लोगों को साबुत मुलेटी भी मिल जाएगी उसका आजा तुकड़ा आप लोग दोदमन डाल सकते हैं तो अब मैं आप लोगों को पताती हूँ कि मुलेटी के फाइदे हमें क्यों होते हैं मुलेटी के अंदर विटामिन A, विटामिन C, फाशोरस, कैलशियम, आइरन, मैगनिशयम, पोटिशयम, सेलेनियम, सिलिकॉन, जिंक जैसे खनीज बहुत अच्छी मातरा में होते हैं जो कि हमारे सरीर के लिए काफी जादा फाइरेमंद होते हैं इसकी ताशीर काफी जादा ठंडी होती है, आप लोग इसे गर्मियों में बड़े आसानी से ले सकते हैं लेकिन अगर आप लोगों को इससे सर्दियों में लेते हैं तो आप लोगों को इससे लेने से थोड़ा बचना चाहिए मुलेटी हमारे मानसपेशों के दर्द को दूर करती है, हमारे गले की खराश को दूर करती है गले की जलन को दूर करता है, खांसी को दूर करता है, जिन भी लोगों को गठिया की प्रोब्लम है, उन लोगों के लिए मुलेठी एक वरदान से कम नहीं है, जिन लोगों को अस्तमा है, उसे भी ये खतम करता है, जिन लोगों के अंदर बैट कॉलेस्टॉल है, उसे भी ये बहुत कम है उसे भी ये बहुत तेजी से बढ़ाती है और जो लोग भी डायबेटीस के मरीज हैं उन लोगों को भी मुलेठी का सेवन जरूर करना चाहिए तो आप लोगों के प्सकाराइबेटी रेशा meow है पना मिक्सरी आप सबी लोगों के घर में अवैलिबल हो गाई है तो आप लोगों ने मिक्सी इसमें आधा चमच मिक्स कर लेना है ये हमारी मान स्पेशों की मरमत करता है रात के समय हमारी मान स्पेशों की मरमत ये बहुत तेजी से करता है अगर आप लोग इस दूद को रात के समय पीते हैं आप लोगों को काफी ज़्यादा आराम मिलता है तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को भी मांस पेश्यों चीज जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है जैसे पीर दर्द, बर्दन दर्द, हाथ पेरों में दर्द या फिर एठन होती है, हाथ पाउं आपके चड़कते हैं तो आप लोगों को मुलेठी काश जरूर सेवन करना चाहिए ये आप लोगों की सारी प्रॉब्लम खतम कर देती है, मांस पेश्यों से जुड़ी तो I hope friends, आप लोगों को मेरे द्वारा बताई गई, आज की ये information काफी अच्छी लगी होगी अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो, तो make sure इस वीडियो को like कर देना, इस वीडियो को share कर देना और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कर देना तो चलिए मिलती हों आप लोगों को अपने एक और नई health वीडियो के साथ तब तक लिए, bye bye, thank you for watching my video